सरगम के सितारे फिल्म संगीत का सुरीला सफर नामा सरगम के सितारे सरगम के सितारे सरगम के सितारे प्रियोग्राम सुन रहे सभी शोताओं को रेनू बंसल का नमस्कार शोताओ, आज के सरगम के सितारे हैं वरिष्ट संगीत कार श्री रामलाल रामलाल जी ने जादा तर ऐसे फिल्मों में संगीत दिया जिनके विशे पौरानिक अख्यानों पर आधारित थे लेकिन दो फिल्में ऐसी हैं जिनके सुमधुर संगीत ने रामलाल जी को अपार लोक प्रियता दी इन दोनों फिल्मों की संगीत रचनाई हिंदी फिल्म संगीत की अनमोल विरासत में शामिल हो चुकी है ये फिल्में हैं सिहरा और गीत गाया पत्थरों ने साथों के तार पर धड़कन के तार पर दिल के फुकार का गीत गाया पत्थरों ने गीत गाया पत्थरों ने पत्थर में भी जो संगीत जान डाल दे रामलाल जी के सिर ऐसे ही संगीत स्रिजन का सेरा बांधा स्वेम संगीत रसिकों ने संगर्ष के बेसुरे रास्तों से गुजर कर बेहत सुरीला संगीत रचने वाले संगीत कार रामलाल का अपना जीवन भी कोई बहुत सुरीला नहीं रहा जिस तरह हमारी स्मृत्यों में उनका सुरीला संगीत रचा बसा है उसी तरह संगीतकार रामलाल जी की यादों में अंगिनत खटे मिठे प्रसंगों की अनुगूंज शेश है तो आईए सुनते हैं वरिष्ट संगीतकार श्री रामलाल से कमल शर्मा की बातचीत और साथ ही संगीत कर रामलाल जी की पसंद के गीत उसी प्रोग्राम में जिसका नाम है सरगम के सितारे रामलाल जी स्वागत है विविद भारती की स्टूडियो में आपका और हमारे शोताओं की उरसे विविद भारती की उरसे बहुत बहुत नमस्कार आपको भी नमस्कार है कमल जी रामनल जी आपका एक गाना है जिसकी पंक्तिया इस वक्त जहन में आ रही है पंक होते तो उड़ाती दह कैं यहां से निए कहानी कहानी शुरू करना चाहते है जब पहली पार आपने फिल्म इंडस्ट्री में चाहता एक गलागार के रूप में यह कहानी कहां सबती है कामल जी एक ऐन से शुरूरूते कमल जी कि मुझे पता चला था कि राम गंगोली साब के भाई बनारस है तो बनारस में हमने सिखा बढराम डाव जाय से हमारे बड़ादे बादूसाहब से पास में गया तो उनुने मेरी शानाय और वाहसुरी सुनी सुनकर मुझे परिथ्वी मेहने पर वहां से हमको लेकर राये थे, 1942 में तो वहां में थेटर में बजाता था फुलूट और शेहनाई अच्छा शेहनाई पर भी आपका अधिकार्थ और बांसुरी पर भी हाँ थोड़ा थोड़ा दोने पर कमाने काने के लिए तो आग में हमने बासरी बजाया और शेनाई भी बजाया तो आग 46 मेर आग साब के लगी तो उसके बाद शांता राम जी ने सुना मेरा बजाना और गाना बसंदेशाई साब ने सुना वी शांता राम जी वी शांता राम साब ने बुला तो उन्होंने मुझे बुलाया तो द आनना साहब बोलता हूं तो मेरे पास आजाओ जतनी में उनकी फिलिम उनके बाद बजी बनी है समय में बजाया हूं और चानाई भी और फुरूट भी तीन बती चार राश्तर भी बजाया हूं आप समझेए सुरंग में पर्शाई शुभकतारा अमर भुपाली ने बने बने जो भी फिल्म बनी नवरंग यानि रामलाल जी आपकी भीतर वो जो एक संगीत के सुरों की मध्धम मध्धम आज थी वो जो बाहर आने की छटपता हट की आज थी और वो जो भीतर एक सुरों की मध्धम मध्धम लई की आज थी उसे बाहर आने का मौका मिला उस आज को फि तो यह जो पहला हर आदमे का तजरुबा होता है कैसा लगा वो पहली बार और इतने लोगों के बीश में बजाना और उसके बार में उसकी सरहना मिलना मुझे बहुत अच्छा लगा और में बड़ा प्रेम से बजाया अफिर हमारे गुरू थे राम गुनि साफ तो जो पहला गाना था जिसकी रिकॉर्डिंग हुए उसकी रिकॉर्डिंग में कितना वक्त लगा हुआ किते टेक में वो गाना पूरा हुआ था कौन सा जो पाल जो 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 आपने जब अपना संगर्ष शिरू किया फिल्मों का जिसमें आप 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 आपके सम्काली जो दूस्ते भी संगीत कार्थे उन वो सब भी कहीना कहीं कुछ तो सभी तो चुके ते कुछ का संगर्ष चल रहा था इस्टैबलिश होने के लिए तो आप बताएए किन-किन के संपर्क में आए किन-किन संगीत कारों के मैं तो सभी संगीत कारों के साथ था नौशाज साथ के साथ था था बसंद देशाई साथ के साथ बहुत था मैं आप समझे राम गंगोली साथ के पाश था बहुत लोगों के पास मैं काम किया जितने भी हैं पुराने उन त्युन कि नब कि ट्रव के युद् उसक्राइब कुछ इस शहुंस, ट्रव को कि वं पढ़ की घया, एपके के आ Two- besten टोन साथ काम कि युद्य पार चुछ वो आवाजें लगातार गुमुर्षती रहती है और मैं समझता हूँ कि अभी जो आपने एक छेड़ सा दिया है दिल कितारों को तो अब एक गीत भी आपका छेड़ना चाहते हम तो बताईए रामौल साहब के आज हमारे शोताओं को सबसे पहला गीत आप कौन सा सुनाना चाहते हैं सबसे पहला गीत आप सुनाईए कमल जी आग का जिसमें मैं पहली दफा बजाया हूँ फुलूट और शाहनाई जिन्दा हूँ इस तरह के गमें समय जिन्दीन जिन्दगी नहीं जलता हूँ आदिया हूं अगर रोशनी नहीं जिन्दा हूँ इस तरह के गमें जिन्दगी नहीं जलता हूँ आदिया हूं अगर रोशनी नहीं गोमुदते हुई है किसी से जुदा हुए गोमुदते हुई है किसी से जुदा हुए लेकिन ये दिल की आग यदी तक भुजी नहीं जिन्दा हुए इस तरा के गमे मैं अब आप से जाना चाहता हूँ ये जो सफर पिर आपका शुदा हुए संगीत देने का इसके बाद में भी आपने कितने साल तक फिल्मों में शेहनाई और बांसुरी कलाकार के रूप में भाग लिया या जो औरकेस्टर में बजाते थे आप कितनी फिल्मों में और आपने संगीत दिया ऐसे वैसे तो हमारी कई पिजन और थाराइभीस फिल्में हैं मंगर सब छोटी-छोटी हैं अच्छे नकाप पोस होसन वानू रंग महल ऐसी ऐसी फिल्में हैं माय मचंदर यह सब आपकी वो फिल्में जिनमें आपने सोतंतर संगीता जाएँ वो ही मचंदर और लेकिन वैसे बत और किसी में आपने जो फ्रूट के रूप में यह उता बहुत हैं अब को मलजूस की गिंती नहीं है बहुत है अच्छा आप बांसुरी की जब हम बात करत हैं तो हमारे जैन में एक नामाता है बनना बाता है हमारे गुरू के गुरू भाई थे और जब शेहनाई की बैत करते हैं उच्टाद बिसम लल्लभ खा शाहा था उनके साथ में मैं बजाया हूं माने कि नवय China आपकी आपकी साथ आप में ओव जो खाजाने हैं न今 वे एसक यह कहेंगा कि लूट लेना चाहते है उस खाजाने को हमने नहीं कहा साथ तो बहुत बड़े उची है बहुत बड़े हैं हम तो बच्चे थी उनके शानाई सुनकर शानाई बजाता था क्या हुआ थे तो आपने मुझे बचाय कि असी रुपे में आपको तर्खा मिलते थी तो कि अच्छ नहीं पूछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं जब शांदारामबाप हमको बुलाए है वही से फिर दौ सोर प्या शुरू हुआ पर बसंद्धाई साथ के साथ बाहर काम करना शुरू पिचर बचर में तो वहां से जरा हमको कुछ ज्यादा पैसे मिलने लेगे अच कि अच्छ जी को असी रुपया मिलता था कौन वो लोग बाद में आये थे सवतंत्र संगीतकार के रूप में आपने सबसे पहले वो कौन सी फिल्म ते जिसमें संगीत या था तांगावाला तांगावाला पीर संतोषी साब ने हमको दिया था 1950 में राजकमार संतोषी के पि क्या को रुक्त निए उनका पागल खाना पीचर जो शुरू किये थे वहादवरी पड़ी थी बन नहीं पाई तो जब फानेंकर को पताचला को पिचर नहीं बन पाई तो तांगावाला का फाने संगल कर दिया इसलिए जान वाला बन नहीं पाई उसके गाने रिकार्श लेगान कोई बहाना हो प्यार करना पड़ेगा लता भाई ने गाया था और एक गाना था ओ या नभीब सलाम लेगा या अभीब सलाम लेगा नाद सरकाता या अभीब सलाम लेगा लेगान लेगा था उजमानों पिचर अठाई सब्सक्राइब ने खानपूर में तो सेहरा फिल्म आपको कैसे मिली इसे मिली कि हम रिकोर्डिंग कर आ रहे थे हमारे अगमिंधर थे बर्वे वह हमको बताई कि शांताराम अभू पिचर बना रहे हैं अभी सहरा और काफी लोग ट्राई कर रहे हैं तो मैं तो स हांताराम बबु को बोला था कि अनना साब हमको भी पिच्चर आफ दीजिए तो बोले हम ठीक हम देंगे र्हामन थाइमाने तो हम उनके पाप चलेगे जिए बर्वे साब की बात सुनकर हम चलेगे राज कमन में अन्ना साहब से मिले शांतारा माभू से अब बोले हमको पीचर आप देजिए उनने पूछा तुमने पहले पीचर कोई किया हमने बोला साब हम चीए माथलोजिकल पीचर की है अभी इमार मायम चंदर लगी उसका रेकॉर्ड आप सुन लीजी तो बोले राम लालो तुमने रेकॉर्ड तुम्हारा मंगर तुम सामने हमको बैठके सुनाओ क्या जानती हो कौंकि फिले में तो म्यूजिक कोई बनाता है असिस्टेंट सब करते हैं नाम किसी किसी काता है तो तुम सा और यह सब जितनी भी तर्जें सिहरा की हैं यह सब पहले तर्जें बनाया हूं मैं उसके बाद उस पर बोल लिखाया हूं डडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड प्रोले यावे मुदि습ा के डाओ पन सुने घेतने जमरे गाने जह जयते हमारे गाने इन ए जू एक महाने के बाहने हमारे पास आई ऐत त्रज बना कर छू झा कर बո्र लिखा थे तो एक महने के बाद हमारा अगिर्मेंट किये और अगिर्मेंट के पहले पूरा राज कमल के इस्ता पूरा हॉल में आके सब बैठके सुने उसके बाद हमारा अगिर्मेंट किये तो ये अगिर्मेंट कितने का था? पांसो रुपे महने का था आपने जब सहरा का जखर चुड़ दिया है और ये गाना खासो से और इसके अलावा सहरा के बहुत दूसरे जो गाने हैं सभी गाने मैं समझता हूं कि बड़े ही मन को गहरे तक छू जाते हैं उसमें जो एक गाना खासों से वो जो हमने जिसकी बात की थी शुरुवात में ही कि पंख होते तो उड़ाती रहा है तो ऐसा है कि पंख लगाई ये गीत को हम चाहरें कि आप ये गीत हमारे सुनने वारे मुसरो सुनाइए सुनाइए पंख होते तो उड़ाती रहे प्रतिया ओ जालिमा तुझे दिल का दाग दिखिला तीरे पंख होते तो उड़ाती रहे प्रतिया ओ जालिमा तुझे दिल का दाग दिखिला तीरे यादों में खोई पहुची जगन में पंखी बन के सची रगन में दूर से देखा मौसम हसी था आने वाले तू ही नहीं था प्रतिया ओ जालिमा तुझे दिल का दाग दिखिला तीरे पंद होते तो उड़ा तीरे रखिया ओ जालिमा तुझे दिल का दाग दिखिला तीरे अ, अ, हो उड़ा प्रतिया दिल के सची रखिला तीरे किरने बन के बाही फेलाई, आस के बादल पे जो के नहराई जू चुकी में वादे का जूला, जू चुकी में वादे का जूला, तू तो अपना वादा भी भूना, त्रतिया ओ जानिमा, तुझे दिल का दाग दिखिला तेरे, तुझे दिल का दाग दिखिला तेरे, तरतिया ओ जानिमा, तुझे दिल का दाग दिखिला तेरे, जानना चाहता हूं, जैसे आपना बता है कि फिल्म टांगे वाला, वो ऐसी आपकी फिल्म थी, जो आने वाली थी, लेकिन बन नहीं पाई, उसके बाद कौन से फिल्म आपको मली फिल्म, वो इसके बाद नकापोष, रंग महल, ऐसे चोटी बहुंसे, पर कोई बनी, कोई नहीं बनी, इस ताइप की सब मिल्ते एंगे, फिर नाग लोक, फिर मायमचंदर, फिर नाग-यग्य, कोई बना, कोई नहीं बना, हमारी तीन करना फिल्म ही बनी, नाम नम थिल्म e आपका परियाय बन गया तो उनोंने फिम को निकालके सिर्फ संगीद वाई, रामलाल सहरा, ऐसा दियाता करणा में, क्या बादी यसपी बादस्य भादसे परिमीं साभ ने गया, यसदाउ जी ने गया, यह परिय। उस समय और कौन कौन सी फिल्म में उसी की टक्रमिया वैसे हुदर ने चैलेंज होता है कि इस साब और बड़ा ही स्वस्त स्परधा जिसे हम कहते हैं कि साब इदर नौशा साब एक फिल्म में एक म्यूजिक दे रहे हैं उदर सी राम, चंडर या लक्षमी कान प्यारे लारेक फिल्म में संग्यू दे रहे हैं और उदर राम नायल जी भी अपने काम में जोटे हुआ है तो यह कुछ बताईए कि उस समय ऐसा भी कुछ था कि कौन सी फिल्म में चर्ची थी या चर्चा में नहीं, बहुत बरस पहले अबने सुचा था कि कभी नोशाच था और शंगर जेकरसन की पिचल लगें और मेरी भी पिचल लगें अच़री वो समय आगिया था हुआ तो कौन सा समय था यही लीडर लगी थी संगम लगी थी लीडर होए नोशाच सहब की और संगम जेकेशन साफ की, और शंकर साफ की, और सेहरा रामलाल की, यह तीनों लगी थी एक साथ. शामताराम आप हमको बोले, रामलाल देखो, कमपडिशन में पीचर आ रही है, लीडर संगम के साथ. मैं बला, Ananda साथ, हमने बहुत बर्षा पहले ऐसा सूचा था कि लोगों के साथ में पिचर लगे. बला, बीजेस मत होना, मैं बला, बीजेस ओवर पूदेंश नहीं हूं, आपूचर लगने दीज़ेत, फिर देखेगा आप. कभी आपने सूचा था कि फिर्म इंडिस्ट्री में आप आएंगे। कभी नहीं सूचा था, फुलूट पलियर बनना चाह तो शानाईवाला बन गया, शानाईवाला बनना चाह तो संगीतकार बन गया। मुंबई यह कैसी जगह है, जो इंसान का कई बार इंतहान लेती है, लेकिन जब इंसान काम्याब होता है तो इसको सिर्माथे पर भी इठाती है, और ऐसे भी बहुत सारे लोग हुएं जो इहां कई-कई बार आएं और फिर डिसरपाइंट हो के चले गए। मुझ शाफी यह काम पेसलिए कि आपके साथ मैं आपके साथ में अपके साथ में एप्स लेत गया। सgendग नाीनि ओंतम यह जो काम किया समयान आपके मी शंगिए। उसमें मनलब बजाया? बजाया, बजाया. तू छुपी यह कहान ही बजाया. अच्छा उस कहने में भी आशाना ही बजाया हुआ. शेहना ही? यहाँ. और शंदारा मापु ने कहा, रामला, हमारी कोई फिलिम के मुजिक इतना हिट नहीं हुआ, इतना पॉपलर हुने और जतना सेहरा का हुआ. यह उन्हें ने कहा? यह उन्हें ने कहा. बढले हमको बड़ी खुशी इस बात की. बार किस से किस से आपको मुबारक बात मिली? सेहरा के बाद तो हमको दो य तीन आदमी तारीफ किये, किसी ने कुछ बोला नहीं है, बगर कोई इंडस्टीक आदमी यह ने बोला, राम लाजी ने अपने क्या के सिरी भसंद देशाई, साहब, अन्ना साहब, और ऐसी दू एक मदन मोहन साहब. अब यह बताईए, बातचीत का सुछ सिलसला ऐसा है, कि जब वो छड़ता है, तो फिर आज में गुम हो जाता है उसमें, लेकिन हमें भी बार-बार लौट के आना है, क्योंकि हमारे तमाम सुनने वाले, न केवल वो आपकी यादें, आपके साथ में बाट रहे हैं, बरकि यह भी चाहते हैं, कि आप उनको उपनी पसंद का घित भी सुनाएं, तो अब यह बताएं कि कौन सा घित आप उनको सुनवा रहे हैं, हाँ, तो कमल जी, नवरंगा बात चला था, नवरंगा गाना सुना देजे, तू छुपी है कहां, तू छुपी है कहां, मैं तलपता यहां, तेरे बिन्खी का ठीका है दिल का जहां, छुपी है कहां, मैं तलपता यहां, तिल की मैं पिल में जब ना मुझे तुम मिले, साथ लेती हूँ आके इस निसान में, इन वहारों में जब ना तुझे पास की, तो तडपती हूँ आके इस निरान में, तेरे बिन्खी का ठीका है दिल का जहां, छुपी है कहां, मैं तलपता यहां, तेरे बिन्चांद की प्थी की है चांदनी, मेरे गीतों को छुड़ चली रागिनी, जान तन में है परमन तो बेजान है, तुथी आवाज बाकी तब सुनसान है, तेरे बिन्खी का ठीका है दिल का जहां, छुपी है कहां, मैं तलपता यहां, यह नजरे दिवाने थे खुई हुई तेरे रंगिन सपनों के रंगों में, तेरे बिन्खी का ठीका है दिल का जहां, छुपी है कहां, मैं तलपता यहां, तुचुपी है कहां, छुपी है कहां, शुपी है कहां, शुताओ विविद भारती पर आपने ट्यून किया है प्रोग्रम पिटारा, जिसमें आज के सरगम के सितारे हैं, वरिष्ट फिल्म संगीतकार श्री रामलाल, आपसे बाचित की है कमल शर्माने, रामलाल जी, ऐसा है कि पुराने फिल्मों का जो संगीत हुआ करता था, उसके बारे में कहते थे, कि उसमें मेलडी जो है वो क्वीन हुआ करती थी, मधुरता, मधुरता उसकी सबसे बड़े खुबसूरती हुआ करती थी, और आजकल सच मुच, आज से गीत सुनने के बाद में यह कहना पड़ता है, मेलडी के लिए, कि तू छुपी है कहां, और वो पुराने गीतों में छुपी हुई है, बहराल उस समय कौन-कौन से जो गीतकार थे जिनके साथ मैं आपने गामन किया, गीतकार थे नेपाली भी थे, गोपाल सिंग नेपाली थे, टीपक कुमार सुरसती, हचरिज जैपूरी थे, यह जो गुण जूठी शेहनाई फिल्माई थी, उसके नाम के आगे शेहनाई लगा हुआ है, तो उसमें तो उस्तार बिस्मिल्लाग खान साहब का नाम भी है, और आपने भी उसमें बजाया है, ना? तो हमारा नाम चार आद्मियों को साथ था, छोटा से एक जगे पर, तो फिर हमने पिच्चर पेंटीस साल नहीं देखी, हम जो छोड़ो, जो बजा दिया, गाना बजा दिया, बजा दिया, तो विजय भट जे बात अपना पूरा किये, ने इस बात को हमको दुख हो गया, बोलकर हमको ऐसा क्यों नहीं किये, तो हमको यहीं लगा वो पिच्चर देखने के बाद, गौंजुटे शानाई के बाद, कि शुरुवात मेरे से होती है, शानाई जो कौल शुरू होता है, गौंजुटे शानाई, वो मेरे शानाई से शुरू होती है, यह हमको फिल हो रहा कि आप अपना कोई प्यारा सा कीद हमारे सुननेवालों की नजर करें, उन्हें सुनवाएं, ताकि यही वजाई आप गुंजूटिशा नहीं तेरे सुर और मेरे गी, दोनों मिलकर बनेगी प्री, तेरे सुर और मेरे गी धड़कन में तू है समाया हुआ खयालों में तू ही तुछाया हुआ धड़कन में तू है समाया हुआ खयालों में तू ही तुछाया हुआ दुनिया के मेले मेलाखों मिले मगर तू ही तू दिल को भाया हुआ मैं तेरी जोगन तू मेरा मीत दूनों मिलकर बनेगी पी तेरे सुर और मेरे जी मुझे को अगर पूल जाओगे तू मुझे को अगर पूल जाओगे तू मुझे को अगर पूल जाओगे तू मेरी मुहबत में ताथीर है तो खिचके मेरे पास आओगे तू देखो हमारी होगी जी दूनों मिलकर बनेगी पी तेरे सुर और मेरे जी फिल्मों की उस समय रिकॉर्डिंग में आजकल तू रिकॉर्डिंग टेक्निक बहुत सादा डेवलब कर गई है ऐसा कोई गाना आपको यादा था जिसकी रिकॉर्डिंग में आपने बहुत कम वक्त लिया हर एक गाने मेरे ऐसी है तो माली की महरबानी है ऐसी कोई हमारे रिटेक तो होते ही नहीं था कोई एक बात ऐसा बता में विजय भट की पिचर थी विजय भट साप की चितर गुप उसके मेजुग डर्टर थे मैं पहुचा और सब तयार थे और मेरी शुरुवात में भी शोलो पहला उन्तरा सोलो दूसरा उन्तरा सोलो दूतीन पीसिज मेरो सोलो सोलो तो चितरोब साहब बोलते है रामला जी जङ्जदावरू आपके हाथ में है रामळा यह जो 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 आजए पर रेकॉर्ड तो एक गाना में बाराव साड़े बाराव जी खतम हुआ तो लगता जी ने हमको का गे रामला जी मुझे पन्नी तर्वी शंकर के रेकॉर्डिंग मुझाना गोदान का रेकॉर्डिंग था साथ तो उस वकत मुझे लिए लताजी आपको कितने बजय जाना ए पूले एक बजय जाना हमको पंदर मिनट रह गया था पंदर मिनट में गाना रिकॉर्ड फर्स किलाश रिकॉर्ड खर जब से नाए लडे है तेरी राहों में खड़े है हम तो हुए मजबूर हो बालम पासर हो यादूर हाई जब से नैना ये यह गाना था रामनाल जी एक चीज मेरे जहन में कई बार सवाल की तरह कौनती है जब हम कोई पेंटिंग देखते हैं कुछ ऐसी कोई बहुत अच्छी शेर उशारी पढ़ लेते हैं ऐसी जब कोई बहुत अच्छा गीत सुनते हैं उसका संगीत मीठा सुनते हैं तो ये सवाल उटता है कि आखिर ये कैसे बना देते हैं भई ये जो इसमें दर्द जो है और इसमें जो खुशी का हैसास है इसमें उमंग का जो एसास है अब जैसे मैं यादा था मुझे वो आपका गाना रभी शाप का गाया हुआ शेरा का तकदीर का फसाना चाकिक किसे सुनाएं इस तिल में जल रही है अर्मान की चिताएं तो ये जो चीज है ये दर्द है क्या इसलिए कि आपने भी बहुत दर्द ज्छेला है जिन्दगी में इसलिए आप उसको महसूस कर सके और उसको अपने गाने में डाल सके किस चीज को मानते है क्या पहचान है आपके संगीत की कि आप अपने संगीत की खास्चित किस चीज को मानते हैं? क्या पहचान है आपके संगीत की? मैं हमारे हिसाब सुते हैं कि हमारे संगीत का पहचान ही है कि मेरा संगीत भारत का संगीत है लगता है कि ये भारत का संगीत है थे मारू भीहाग, सुन लो, दुर्गाद सुन लो, देश मलार, सुन लो, सुन लो, तक्दीर का फ़साना, आप वोगो मेग मलार सुन लो, उसी मेभॉरो भी है, उसी मेभॉर, दमेशीर, पूर्या दनाशिरी भी है, तेरे ख्ञालो में हम। बताएगे जरा सा। तेरे ख्यालों में हम जो गाना है, वो मेग मलार में है. तेरे ख्यालों में हम, तेरे ही बाहों में हम, अपने हैं दोनों जहां. तो ये मेग मलार में, फिर उसका अंतरा आता बहरो में. यह जिसको आपने कुन गुनाया था गीत काया पत्थरू में आशा बहु निगाया है जाहरे कि आप सच में गीत ऐसा है कि पत्थर भी गुनाने लग जाएं तो इसके बारे में कुछ बताईए कि ये फिल्म सेहरा की कित्ते साल के बाद में आपको मिली ये उसी के बाद ही बनी ना उंदर रिलीज हुई शिक्टी थिरी में और गिदगापत्र काम शुरू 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 हो गई आपने खुद कहा था यहां पर भी ये फिल्म मुझे चाहिए कि उन्होंने खुद अपने आप ये खुद दिया इस भार आपको अपने आप ये जो का रामला ला गिदगापत्र बनाना आई तुम्हार पकार भी 800 हो गया हमुले ठीक है साथ रामला जी कभी ऐसा माकावे आया कि बैठक हो गई और ये तै हो गया कि भाई ये ये धुने जो है तै हो गई है उसके आद में आप घर चले गए और लेकिन दिमाग में फिर से कोई धुन नहीं आई है अब फिर वापस चले आए आइसा हुआ, ऐसा कही दफा हुआ, इसी को लेकर सूचते हैं, सूचते हैं, फिर घर में, फिर वहां से बस पकड़कर फिर राजकमल पहुच गया, फिर राजकमल हॉल में चला गया, जाके बाजाल तो बाजा का वाद सुनकर अन्ना साफ फिर आए, वहीं संद्या भाई के र आपकी मेर्वानी से हमको अच्छा संगीतु सुनने को मुल रहा है, मालिक की जयो, रामणाल जी, गीत गाया पत्थरों ने, इसका जिक्र आपने किया, हम चाहेंगे के इसी का गीत आपने गुन गुनाया भी था, वही गीत को ने सुना दिया, सुना जी, तेरे ख्यालों में हूँ, तेरी ही बाहों में हूँ, तेरे ख्यालों में हूँ, तेरी ही बाहों में हूँ, अपने हैं दोनों जहाँ, तो जांके में हूँ, तेरे ख्यालों में हूँ, हुआ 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 है रोशनी भौरते पलपों में तेरे छुपू जब आँख फूलेगा तू उतली में हाँए हम भी हम है कला की जबा तू में तेरे रोख तेरे खयालों में हूए आपका ब तार्टाल मद भर चन चन ये शाद देती है तुझको प्रयाद पथर पे कर शायरी तुझको हमारा सलाद तुहे जहाँ वहाँ जून जमीया तुमा तेरे ख्यालों में हमारा प्रामला जी शाद्टी संगीत की बाकादा आपकी तालीम हुई लेकिन इतना कुछ सीखने के बाद में आप फिल्मों में क्यों चलिया है फिल्म में तो क्या है कि मैं कुछ नई बात पैदा करो नया कुछ बनाओ इसे में रहता था मैं इसलिए हम मेदुग डर्टर हमने सोचा नहीं था कि मैं मेदुग डर्टर बनूगा बन गया बना दिये लोग गीत गाया पत्थरों ने मरे खल से इसमें शांतराम साहब की बिटिया हाँ राशिरी जी थी उन्होंने काम किया था इसमें इसमें किशोरी अमोंकर जी ने भी गाना गाया था टाइटल सॉंग इसका फिल्म और शीयच आत्मा साहब ने जी एक गाना है और वो गाना ऐसा है कि वो आत्मा की गहराई तक पहुंचाता है जो आग कुछ पताई उस काना के बारे में मुही ही मनुए तले गरीब के दो फूल खिल रहे है यह गाना है उसको सुनाईए सुना रहे ना हाँ सुनाईए जरूर हो साथ अगर पहलों में एक मस्ते शबाम एक जाम हो और हाथ में शेरों की किताम इक साथ हो और साथ पे गाती हो हसीना बन जाए ये वीराना बहारों का जवाब बन जाए ये वीराना बहारों का जवाब मंडवे तले घरीब के दो फूल खिल रहे हैं मंडवे तले घरीब के दो फूल खिल रहे हैं आए रात तो न जाना आए चान तो न जाना ये नाव बहार चुपके से देखो नजवे न तुम लगाना मंडवे तले घरीब के दो फूल खिल रहे हैं मौस में इश्क है जरा होश संभाद हासल तुझे महबूब है अर्मान कार कुछ बात तो कर ले के नहीं कल की खबर क्या है गमे दुनिया इसे खाक में डाल क्या है गमे तुमिया इसे खाक में डाल मंडवे तले घरीब के दो फूल खिल रहे हैं मंडवे तले घरीब के रावनाल जी आज खल तूर एक एक फिल्म का संगीतकार को लाखों रूपे मिल जाता है छे यह साथ गाने करने के साथ आठ लाख रूपे मिल जाते हैं और जाहर है कि आप लोगों की समय में इतना पैसती नहीं भी तह तरह नहीं था बहुत चोखा काम लेकिन बहुत सस्ते में कर दिया है और कभी मलाल होता है कुछ कि बहुत बहुत आनन्द था अभभी तो हजार है मंगर उस वकत इतना मिलकर भी कुछ खिसे में पैसा रहता था अभी कुछ नहीं बचता जो आता है हजार भी आता तो वो भी तीन सोर पे आने जाने में हो जाता है संगर्ष आपको करना पड़ा बहुत जबर जबर्जास्त हमारे जगर दूसर आज में होता तो भाग जाता मैदान छोड़कर यह बताइए मुझे कि इस उमर में भी कभी-कभी बांसुरी और शेहनाई ठेड़ने की नहीं है नहीं है अभी छोड़ दिया है अभी क्या बजान जो भी मिल्या ठीक है भी हमको चाहिए भी का हमारा खर्चा भी क्या है तो रामरा जी मैं एक से एक अलग सा सवाल बहुत इस दुनिया से भटा हुआ सवाल है बिल्कुल मानलो आपको दोबारा जन में लेने का मौका मिले क्या बनना चाहेंगे बस मालिक को यास करता रहूं जो वो बनाये बन जाएंगे ऐसा है लेकिन इस वक्त ऐसा है कि आपने जो दुने बनाई है और जिन में खायसों से साज बजाएंगे ऐसे कि मुझे और यादा रहा है मेरे खाल से ये हैं जनम जनम के पेरे जनम जनम के पेरे सांच सवेरे सब को घेरे इनसे न कोई पचेरे ये हैं जनम जनम के पेरे जनम जनम के पेरे मतुरा जा प्रिंदा बन जा चाहे फेरा लगा ले तु कासी का सब कुछ सहना पड़े का बंदे चक्कर है लक्च औरासी का माया मोह के ये खेरे मत लोह क्रोध के अंधेरे सांच सवेरे सब को भेरे इनसे ना कोई बचेरे ये हैं जनम जनम के फेरे जनम जनम के फेरे ये हैं जनम जनम आणीन साज के साथ आवाज कि आपकी जिन्दगी में कौन रागनी बनके आई और उन्होंने आपकी शेनाई जिन्दगी की कप छेड़ी मतलब मैं आपकी धर्म पत्ने की बारे में जाना चाहरा हुआ हमारा 56 में हमारी वाइप से मेरा मुलाकात हुआ अच्छा है इक सवाल मेरे मन में आता है कि आपने बहुत बढ varsay और वी शांतराम जी के बारे में आपने बता रहे दिया इसके लावा जबाने में बिमल रॉय थे गुर्दा तो मैं चाह रहा हूं कि आप इन लोगों के बारे में कुछ पताईए बिमल दा तो आमको पिच्चर दिये था अपनी तूभी गाजमीन उनों भी मुझे बहुत पसंद करते थे फिर प्याल संतुषी साहब हमको सिलिट किये ठांगा वाला स्वारा मुदी साहब को एक पिच्चर हमने किया डोकुमेंटरी थी जासी के रानी के वाजासी के रानी में में बजाया हूं शानाई फ्लूट तो ऐसे करते-करते, शानताराम जी से हमको सिलिट किए एक महीना सुन्नी की बाहद एक फिल्म हाई थी रानी रूपमती रानी रूपमती और जो रूपमती और बाज बहातुर की पेम कहानी पर हाली था हाँ, हाँ तुझे ही मेरे गीद बुलाते हैं आजा मेरे मीद तुझे मेरे गीद बुलाते हैं आजा मेरे मीद तुझे मेरे गीद बुलाते हैं मेरा सुना पड़ारे संगीत मेरा सुना पड़ारे संगीत तुझे मेरे गीद बुलाते हैं आख लोट के आजा मेरे मी बरसे का गन मेरे बरसे नैन देखो तरसे है मन अब तो आजा शीतल पवन ये लगाए अगन दो सजन अब तो मुकडा दिखा जा तुने भलीरे निभाई पीद तुने भलीरे निभाई पीद तुझे मेरे की बुलाते हैं आख लोट के आजा मेरे मी रापना जी कई बर ऐसा होता है कि वक्त को आवास दे करके और उन गीतों को जो उन वक्त की वादियों में गूशते हैं आवास दे के बुलाने का मन करता है कि इसी तरह से आलोट के आजा मेरे मेत तुझे मेरे की बुलाते हैं यह अब ऐसा है कि आलोट के आजा मेरे गीत तुझे मेरे मीत बुलाते हैं यह उल्टा कर देना चाहिए इसको चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया रावनाल जी आप विविद भारती के स्टूडियो में आए हमारे इस प्रोग्राम में आए हम अपनी उर से, अपने सुन्यवालों की उर से, विविद भारती की उर से, तहदिल से आपका शुक्रिया रदा करते हैं बहुत-बहुत धन्यवाई है शुताओ आप सुन रहे थे सरगम के सितारे वरिष्ट फिल्म संगीतकार श्री रामलाल से कमल शर्मा की बातचीत तक्नीकी सहयोग अनंध पेवेकर का था और प्रस्तुती सहयोग उशा महता का अब रेनू बंसल को दीजिये इजासत नमसकार फिल्मी संगीत का ये सफर नामा अगले हफते भी होगा जरूर सुनिएगा सरगम के सितारे ला लाए जया लाए हो ला ला लाए